हलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं काले चने की बहुत ही टेस्टी और आसान सी रेसिपी इस तरीके से काले चने की सब्जी बनाओगे तो सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी तो चलिए हम सब्जी बनाना सुरू करते हैं मैंने यहां पे काले चने 8-10 गंटे के लिए बिगोकर रख दिये थे चने अच्छे से दुले होने चाहिए क्योंकि जिस पानी में हम चने उबा लेंगे वो पानी फेंकेंगे नहीं सबजी बनाने में काम लेंगे चने कूकर में डाल देंगे साब पानी डालेंगे पानी डालते समय ध्यान रखे पानी कम भी नहीं होना चाहिए और ज्यादा भी नहीं होना चाहिए चने पूरे पूरे डुबे हुए होने चाहिए नमक डालेंगे एक चमच कूकर का ढकन लगा कर दो से तिन सीटी लगा लेंगे एक कटोरी में आदा छोटी चमच अल्दी डालेंगे दो चमच धनिया पाउडर डालेंगे दो चमच लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे नमक डालते समय द्यान रखें चने में भी नमक डला हुआ है तो कम ही डालना है नमक दो बड़े चमच दही जिससे हमारे मसाले अच्छे से फूल जाएंगे और तेल गरम करेंगे तेल गरम होते ही जीरा और हींग डाल देंगे हींग और जीरा चटकते ही बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे दर्दरा कुटा हुआ लसुन और अद्रक डाल देंगे कुछ सेकिंड के लिए पकने देंगे और बारीक कटे वे प्याज भी डाल देंगे इन्हें गॉल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे प्याज हमारे गॉल्डन ब्राउन हो गए हैं दई में जो मसाले मिलाके रखे थे वो डाल देंगे इन्हें चलाते वे अच्छे से पका लेंगे कर्ची को जल्दी जल्दी चलाते रहना है नहीं तो हमने जो दई डाला है वो फट जाएगा और सबजी अच्छी नहीं बनेगी थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से तेल चोड़ने तक पका लेंगे ये देखिए तेल अलग हो गया है और मसाले हमारे अच्छे से पक कर त्यार है तने भी हमारे बोईल हो गया है ये देखिए इस तरीके से देखेंगे ये देखिए अच्छे से पक्कर त्यार है चने भी दो बड़े चम्मच उबलेवे चने इसमें डाल देंगे सारे चने नहीं डालेंगे उबलेवे चने डालते ही इस तरीके से कट्छी से मसल मसल कर अच्छे से मेश कर लेंगे जिसे हमारी ग्रेवी जो बनेगी बहुत ही गाड़ी और अच्छी बनेगी आप चाहे तो थोड़े से चने लेकर मिक्सी में पीश कर भी डाल सकते हैं लेकिन इस तरीके से मसल कर बनाएगे तो चने हमारे बहुत ही अच्छे बनेगे यह देखिए इस तरीके से चने हमने अच्छे से मेश कर लिये हैं 3-4 चमस फ्रेस मलाई डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे मलाई से हमारी सबजी में क्रीमी सा टेस्ट आएगा जिससे हमारी सबजी का स्वात दोग ना बढ़ जाएगा उबले वेचने सारे डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिला देंगे एक चमत छोला मसाला डालेंगे और इसे भी मिक्स कर देंगे तेज आंच पर थोड़ी देर चलाते हुए पकाएंगे आंच को दिमा कर देंगे और डग कर पकने देंगे बीच बीच में इस तरीके से चलाते रहेंगे वापी से डखन लगा कर पांच से छै मिनट तक दिम्याज पर पकने देंगे ये देखिए कितने अच्छे हमारे छोले बन कर त्यार है आप देखके ही पता लगा सकते है छोले हमारे कितने करीमी, मसालेदार और चटपटे बने है ये देखिए आप भी इस तरीके से बनाईए, खाईए और कमेंट करके जुरूर बताईए कि कैसे बने है छोले तो चलिए हम छोले सरो करते हैं रोटी, पूरी, प्रांठा, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं और ये छोले तो इतने टेस्टी है कि आप बिना रोटी बिना पूरी भी खा सकते हैं आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जुरूर बताना अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सबस्क्राइब जुरूर करें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें यो पूरा देखने के लिए धन्यवाद